दुबई में burzkhalifa वर्तमान में दुनिया की सबसे ऊंची गगनचुंबी इमारत है, लेकिन japan का Sky Mile Tower 2045 तक इसे अपने टैग से अलग करने के लिए तैयार हो रहा है। japan दुनिया का सबसे ऊंचा टावर बना रहा है और पूरा होने पर यह burzkhalifa की ऊंचाई से दोगुना और पेरिस के eiffeltower से लगभग पाँच गुना ऊंचा होगा। टावर में 421 फ्लोर की एक विशाल संख्या होगी। burzkhalifa कथित तौर पर लगभग आधा मील है, लेकिन जब Sky Mile Tower एक मील लंबा 2040 तक पूरा हो जाएगा तो पूर्व japan की गगनचुंबी इमारत से बौना हो जाएगा। यह प्रोजेक्ट kohnpedersonfox और structural engineering firm leslierobertson associates के आर्किटेक्ट के दिमाग की उपज है। अर्थक्वेक एक्टिविटीज और नेचुरल कैलामिटीज के प्रति japan की वल्नरेबिलिटी के परिणाम स्वरूप इस विचार की कल्पना हुई। हाई राइज टावर tokyo को tsunami के खतरे सहित वायलेंट क्लाइमेट एक्सप्लोजन से निपटने के लिए तैयार करेगा। आर्किटेक्ट्स ने 2045 में tokyo की अपनी दृष्टि में 5577 फीट गगनचुंबी इमारत की कल्पना की है। tokyobay में स्थित नेक्स्ट tokyo नामक योजना अगले 20 इयर्स में एक मिनी सिटी का निर्माण करेगी। दुनिया की सबसे ऊंची गगनचुंबी इमारत 2045 तक बन जाने की संभावना है और हवा से मिनिमम रेजिस्टेंस इंश्योर करने के लिए आकार में हेक्सागोनल होगी। टावर में लगभग 55,000 लोग रहेंगे और यह अपने आप में एक शहर जैसा दिखेगा। इस बिल्डिंग की डिजाइन इसे ट्रेडिशनल वाटर पंप मैकेनिज्म से इंडिपेंडेंट बनाती है, क्योंकि पानी सीधे वातावरण से फिल्टर किया जाएगा और बिल्डिंग के फ्रंट एंड में स्टोर किया जाएगा। कई स्काई लॉबीज और कॉमन एरिया लोगों को मिलने जुलने की सुविधा प्रदान करेंगे। परिसर के अंदर शॉपिंग सेंटर, होटल, जिम और सामाजिक सुविधाओं के सभी साधन विकसित किए जाएंगे। नेक्स्ट tokyo 2045 मिशन के पीछे का उद्देश्य एक मेगा सिटी विकसित करना है जो चेंज ऑफ क्लाइमेट सिचुएशन के अनुकूल हो। यह सबसे ऊंची गगनचुंबी इमारत एक पावर हाउस होगी और इसमें एग्रीकल्चर, रेसिडेंशियल, बिजनेस एक्टिविटीज तक हर चीज के लिए जगह होगी। टावर में एग्रीकल्चर के लिए गार्डन होंगे, जबकि इंडस्ट्रियल पैमाने पर एग्रीकल्चर के लिए जगह भी निर्धारित की जाएगी। लिफ्ट केबल होगी जो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों दिशाओं में चलेगी। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।